Welcome you all to Intelligence Quotient आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात करने जा रहे हैं वो रेलेटेड है पॉलिशन से, चाइना से और उसकी पॉलिशन के लिए होती इंटरनाशनल क्रिटिसिजम से सब्सक्राइब कीजिए Intelligence Quotient चैनल को और बेल आइकन दबाईए हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए तो अभी एक माहने पहले चाइना ने अपना Environmental Data रेलीस किया जैसे कि आप देख सकते हैं यह आर्टिकल है टाइमस ओफ इंडिया का 14 अपरिल का जहां आप देख सकते हैं कि लिखा है कि China is the biggest polluter in the world in terms of numbers मतलब अगर हम numbers को देखे तो China is the biggest polluter in the world as compared to any other country although आज जितना भी आप pollution देख सकते हैं उसका 52-60% पिछले 2 centuries में जब अभी के जो developing nations है वो underdeveloped थे और जो अभी के developed nations है वो developing थे तभी के time में जबी revolutions आ रहे थे industrial revolution आया था 18th 19th century में ऐसे यह time में बहुत सारा जो अभी का pollution उसका 52-60% तब release किया गया था जब पूरा Europe और West अपने development के लिए millions of tons of carbons और बाकी gases release कर रहा था environment में बट अब चाइना ने भी जब से पिसले 40-50 साल में यानि from the year 1970s and 80s के बाद जब से अपनी economy को उन्होंने liberalize किया है मतलब पूरी दुनिया के लिए अपनी economy को open कर दिया जब से चाइना ने तब से उनकी यहां भी pollution massive level पर बढ़ गए है मैं आपको एक किसा बताता हूँ 1976 में चाइना की population ने वन बिलियन टच किया था तब वहां की सरकार ने उस population को उपर वीडियो तो इसमें यह किया गया था कि उन्होंने dictate कर दिया था कि मतलब जब तक Mao Zedong थे that is till 1975 तब तक तो यह नहीं था लेकिन Mao Zedong के death के बाद से तुरंत ही यह policy ला दी गई कि you can't have more than one children's और वहां पे एकदम dictate करने लगी Communist Party of China तो उसके बाद से trend देखा गया कि although वहां पे one child policy लागू थी बट फिर भी वहां का per capita जो pollution release करते हैं वो दुनिया में कुछ सबसे जादा में से मैं आगे चल के आपको चार्ट भी दिखाऊंगा तो जैसे कि आप इस graph में देख सकते हैं कि चाइना ने USA की comparison में भी कितना जादा carbon release किया है और per capita carbon footprint में भी आप देख सकते हैं कि इंडिया का per capita carbon footprint दुनिया में one of the lowest है वहीं चाइना का one of the most है although US का सबसे जादा है क्योंकि वहां की population अगर आप देखेंगे तो somewhere around 330 million यानी 33 करोड है और इंडिया की population 1.3 billion यानी 130 करोड है इंडिया की population और चाइना की population है 1.43 billion यानी 143 करोड पर अगर आप देखेंगे तो इंडिया और चाइना की population में सिर्फ 13 करोड का gap है बट फिर भी इनकी per capita अगर आप carbon footprint देखेंगे तो इंडिया का 1.8 ton है per year और वहीं चाइना का है 7.7 ton per year यानी almost 5-6 गुना जादा है और वहीं अमेरिका का 15.7 है although इनकी population भी इंडिया और चाइना से लगभग 4 गुना कम है तो अगर आपको अगर इनको इंडिया और चाइना से compare करना है तो इसको चार से डिवाइट कर लीजिए मतलों almost इनका 4 के आसपास इनका carbon footprint है वो भी इंडिया से जादे ही है क्योंकि इंडिया का carbon footprint 1.8 है अब अगर चाइना को दुनिया में अपनी image एक super power की बनानी है तो उसके लिए उसे अपनी economy को भी जो उनका हालात है जो फिलाल उनकी बिज़ती हो रहे due to this coronavirus और अब यह जो नया pollution का फंडा आगे है इससे हटा कर renewable sources पे shift करना हो पड़ेगा अब इसके लिए चाइना ने renewable sources है उनको चाइना ने चूज किया है कि हम इनको prefer करेंगे although इन में पैसे लगते हैं बट फिर भी चाइना तो कुछ भी कर सकता है अपनी super power image के लिए मतलब जिसने USA से पंगा ले लिया वो तो कुछ भी करी सकता है तो यह बारा जो project है यह related है nuclear energy में तो सबसे पहले हम इसका आठ मतलब बनने थे पूरा plan time का की आठ units बनाएंगे जिसे हमारा तारापुर nuclear power plant उसमें चार units है और हरे की capacity लगबग शायद एक गीगावाट है तो वो चार गीगावाट बनाता है वैसे ही जो यह चाइना का 93 nuclear power plant है इसमें भी total 8 है और इसे किसने बनाया है दो companies ने मिलके बनाया है that is the China national nuclear corporation और एक यह है atoms raw export अब देखे जो रश्या के होते companies उनका नाम ऐसे ही होता है जैसे आप देख लिए जिस space का जो एक्सपोर्ट करती है रॉस बरॉन एक्सपोर्ट वैसे इनके नाम होते है तो यह जो आटम स्ट्रॉइ एक्सपोर्ट है यह जो रॉश्यान nuclear corporation रॉस आटम इसका एक नुक्लियर एक्सपोर्ट करने वाला ब्रांच है तो इन्होंने एक कॉर्पोरेशन जॉइंट वेंचर बनाके इस प्रोजेक क तो डेवलप किया है तो अभी तक इसमें छे यूनिट्स बन चुके है मतलब चार पूरे फंक्शनल है और यह सेवन्थ और एट्थ के लिए भी यह किया गया है मतलब उसका अप्रूवल दे दिया गया है अब इसके बाद जब यह आठों बन जाए गए तो इस पूरे जो इसके यूनिट्स बनने उसकी कॉस्ट आ रही है 3.3 बिलियन डॉलर यह पूरी प्रोजेक्ट की कॉस्ट मत समझ ले ना पूरे प्रोजेक्ट की कॉस्ट तो समवट 12-13 बिलियन डॉलर के आसपास है बट यह से 7-8 इसलिए तो मैंने कहा ना चाइना के पास बहुत आड़ा जाननों लोज्ब से तक बימिल साइन की चाइना का उडरेड़ एक अगजिस्टिंग पाउर प्लैंट था तब जो यह से 97 नुक्लियर पाउर प्लैंट था इसमें एक ही यूनिट लगा हुआ था तो तो एक अगजिस्टिंग पाउर प्लैंट में कापैसिटी डॉलर के बेच में जिसके बाद यह दुनिया का सबसे बड़ा नुक्लियर पाउर प्रोजेक्ट बन जाएगा और इस प्रोजेक्ट का ओनर जो है जियांक्सू नुक्लियर पाउर कॉर्पोरेशन यह एक जॉइंट वेंचर है बिट्वीन दे चाइना नैशनल नुक्लियर युकरत नुक्लियर प्रोजेक्ट में यह थाद यह जर्ए अर। आप यह देख सकते हैं उसका मतलव मतलब चाइना की पार्टनर्शिप के बारें बता है कि यह चाइना और रंशा कॉननेyy है नुक्लियर पाउर प्रोजीक्ट में कोपरेट करने वाले था है तो दोहजार की बात है कि रश्या और चाइना ने यह कोपरेशन डील साइन की थी कि यह 93 नुकलियर पाउर प्लैंट में यूनिट 7 और यूनिट 8 में कोपरेट करेंगे और मतलब और अरेड़ी बाकी छे में कर चुके थे बढ़ बट 7 और 8 में भी करेंगे और यह जोडापू नुकलियर करेंगे इसमें भी कौपरेट करेंगे इनुट तू एंड़ अट सरे यूनिट 3 अन्ड यूनिट 4 डेवलोप करने के लिए नौं हम जस्तनेक्स स्लाइड में बात करेंगे इसके इंडिया की टोटल कपैसिटी की और चाइना की टोटल कपैसिटी और उससे पहले यहां पे आप देख सकते हैं, Russia and China held the groundbreaking ceremony of this joint nuclear power energy project on Wednesday, मतलब जो अभी Wednesday गया है, इसी दिन को इन्हों ने इसकी groundbreaking ceremony start की, मतलब की थी, मतलब उसी दिन से ये project का construction start हो गया है, यहां आप देख सकते हैं कि comparison किया हुआ है, इंडिया और चाइना के energy sources का, तो जैसे कि आप देख सकते हैं, दोनों ही countries में coal सबसे बड़ा है, इंडिया में 53% जो हमारे energy का need है, वो coal पूरा करता है, वहीं चाइना में 51.8%, पर यहां आप देखेंगे, चाइना एक 1000 गीगावा natural gas की बात करें, तो चाइना का 4.5% और हमारे इंडिया में natural gas बहुत कम use होती, उसे हमने divide कर रहा है, gas, wind power, फिर भी हम gas को consider करते हैं, तो that is 6.6%, चाइना की यह capacity 90 गीगावाट्स, और इंडिया की यह capacity 24 गीगावाट्स, और बाकी के जो thermal होते, वो 1.7 वहीं इंडिया में 1.6 और nuclear का बात करें, तो चाइना में 2.4%, और इंडिया में वहीं nuclear 1.8%, और इंडिया का 6 गीगावाट्स है, और चाइना का 48 गीगावाट्स है, और जो hydro projects होते हैं, small and large दोनों के मिलाके, तो इंडिया का 15% है, और वहीं solar की बात करें, तो जो चाइना है, वहाँ पे इनकी solar से आता है 10.2%, that is 204 गीगावाट्स, और हमारा तो एम 2022 का 170 गीगावाट्स है, तो अभी हमारा 38 गीगावाट्स आता है solar power से, और यानि हमारा भी 10.3% आता है इसे, तो यह छोटा सा comparison था बेट्वीन चाइना एंडिया, और चाइना अपनी टोटल एनरजी प्रोड्यूस करता ह 2200 गीगावाट्स, वहीं इंडिया 382 गीगावाट्स, यह जस्ट information थी, और चाइना में जो उनकी 100% population है, उसके वो electricity provided है, वहीं इंडिया में यह percentage 87 का है, मतलब इंडिया के 87% लोगों के पास electricity आज के दिन में available है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यह जागरण जूश का आर्टिकल है, रॉशिया और चाइना स्टार्ट देर बिगेस्ट नुक्लियर पावर प्रोजेक्ट, यह 20 में का आर्टिकल है, और यह वही दवीक का आर्टिकल है, रॉशिया और चाइना टूप किक ओफ देर बिगेस्ट नुक्लियर पावर प्रोजेक्ट तोड़े, यह म मतलब जी जिन पिंग और व्लादिमिर पुतिन दोनों ने ओनलाइन के माधियम से मतलब वीडियो कॉल के माधियम से इसे जॉइन किया था इस पूरे प्रोजेक को आज का question of the day ये है कि who is the second wealthiest person of Asia मतलब Asia का दूसरा सबसे अमीर आदमी कौन है पहला सबसे अमीर आदमी तो आपको पत है ये मुक्य शंबानी दूसरा कौन है आपके option से जॉंग शैन शैन बी गौतम अड़ानी सी जैकमा या डी रतन टाटा और जो इसका answer इस question का answer मैं दूंगा अगले वीडियो के end में और जो मेरा पिछला question था कि जो international solar alliance से उसे कब बना गया था तो उसका answer है 30th November 2015 on the sidelines of G20 मतलब G20 summit हो रहा था उसी के sidelines में ये इंडिया और फ्रांस ने मिलके international solar alliance का गठन किया था तो hope आपको आज का ये वीडियो पसंद आएगा so be safe and keep watching the channel